सत्षी काल प्यारे बच्चेयों बार्मी जमात पंजाब स्कूल सिख्या बोर्ड देव धियार्थियाना मेरे यूट्यूब चैनल ते स्वाग्थ हैं बच्चेयों आज हैं लाजनी पंजाबी विच दर्ज कहानी सांज कहानी पढ़ांगे जेडी के सुजान सिंग दी लिखी होई है बच्चेयों एस कहानी दे विच तेन पातर है प्रफैसर एमेल मनहोत्रा एक नौजवान है ते एक बुड़ी ओर्त है एक बुड़ी ओर्त जेडी के पैदल जारी हुंदी है ओधे कोड़ों दी एक साइकल वाला नौजवान निकल दै चौंदी है कि मेंनू बठा के लिए जावे जित्थेहों ने जाना हुंदा है पर जब वो चीरे वाला नौजवान हुंदा हो रुखदा नहीं है पिछे प्रफैसर एमेल मनहोत्रा आरेया हुंदा है तो बुड़ी ओर्त नव अपने साइकल दे बठाके लिया जाना हंदा है तो रास्ते विच जित्थे नौजवान उस बुड़ी आरत नो बठाके उने बाग्गावाले जाना हुँदा है कि जित्ते उस आरत ने जाना है कि मैं असमोंगे छाड़ दांगा कि पहला जड़ा MLM अपना काम होंदा है वह अपना काम खत्म करके फेर द्वारा वापस आके उस बुड़ी आरत नो लेकर जाना है और उस बुटी आरत नो देखके हो यह भी कहनदा है के मेरा कम भी जल्दी खत्म हो गया के माता तुसी एननी जल्दी अथे पहुंच गे ता उन्हों एनी पतम दाता फिर दास दिया के मैंनू जड़ा सीगा परफेसर जड़ा सीगा के ओह मैंनू अपने साइकल ते बठाके थ जल्दी आगे ठीक है जदो हो हुंदे में मतलब दोने एक की दखोने ने बुड़ी आरत दे परती दोना दे अंदरी हम दर्दी है पर जड़ा नौजवान सी ओह अपना काम कारण जा रहे है सी इस करके उन्हें अपना काम खतम कीता उसको बाद बुड़ी आरत नो प्लैन जारी हो थे है और एमेल मला होत्रा सी रिड़ा ओभी अपना मतलब के जार यासी बापस कारण नौजवा ने भी बुड़ी आरत ली हम दर्दी दखाई तो साइकल दे बठा के लेखे जाना है ता इने विच की कहानी देख देख दें हैंसी कि जेडी हम दर्दी दी पावना कि आता मतलब केकि कीजता है हम दर्दी दिपावना दे नाल साइब दर दे उन्त ऐनाल कंवा साथ होजा एं रापली कैसी सांज की की जी पैदा कर दिए हम डर्दी दी देख दया cracked देट हम दर्दी दी कहाना हम दर्दी दुसां Чदा मनुक ड्रिच की पैधा कर दिगा मतलत प्रफेसर सुजान सिंग दा जनम 29 जुलाई 1909 नू डीरा बाबा नानक जिला गुर्दास पर विच होया उन्ना दी जो बिद्या सीगी उन्ना ने M.A.B.T की ती और उन्ना दा काम सीगा अध्यापक रहे हो प्रफेसर फिर प्रिंसीपल भी बने और उन्ना दी 21 एप्रेयल 1903 जिरा लतान्य नू मौत हो जन दी है। सुजान सिंग ने कविता भी लिखी है वार्थक ते स्वय जीवने लिखी है। पर उन्ना दी पृसिद्धी कहानी कारदे तौरते होई है। उन्ना दे पृसिद कहानी सिंग रहागने दुखसूख दुखसुख तो पिच्छों, नर युन्ना नूं सहत एक आदमी दा राष्टरी पुर्षकार मिलेया तक पढ़ देया कहाणी वच्चे सांज कहाणी साइकल ते स्वार होन तो पहला परफेसर एमेलमल हुत्रा ने पैडल ते पैर राख के साइकल काफी तो ज्यादा चे रेडया आम आदमी भी उसनूं इस तरह साइकल सवार हुंद्यां देख के कैन्द के उसने नमानमा चर्शंक्ण चलोना सिख्या है पर आशेल मी चेकल नहीं सी साइकल चलोना सिख्य उसनों लगपग प्रोंधा लंग जान्दा सी असल विचो कुछ सोचदा सोचदा काल्ज विचो निकले सी ते सोचदें सोचदें ही उसने आधतन जोर नाल पैडल ते पैर रख देता सी अते किसे होर ही अखनाल दूर तक सडक दे कच्चे टोटे नू बंदयां वल्लों पक्की सडक तक साफ द साइकल नू तक कंदी कोशी शुड़ू कर देती अग्ये चड़ाई सी सडक विच रोड़े भी बड़े उब्रे होई साल ते किते किते पाणी ने बग के डूंगियां कर आला बाश अड़ियां हुया साल तिन्ना गन्लाने रल के साइकल नू रेडे पैन विच काफी देर ल अगर नाल परफेसर सहव दी सोच दा सिल्सला तुटा आते उनना दो चार पैर अपने ते आन पूरे जोर नाल मार के काठी उते पलाकी मार देती काठी ते बैठ देयां ही परफेसर नू होर जोर लोना पया टैर खंगरी ले कच्चे रोड़यां ते थिड़क देसान ते सा मुल्दा वाल खंदा हौली हौली बद रया सी परफेसर नू इस विच अपने मुडले जीवन दियां मुश्कला ते मशक्कता नाल समानता जापी पक्की सड़क तक पहुंच देयां उस दा साइकल बिल्कुल खलो जान लग रा सी के उसने जोर दे एक दो तक क्या नाल उसन तो खब्बे पास से मुड़यां एतिहासिक गुर्द्वारे दे बड़े द्रवाजेरियां पौड़यां दे लागे संगनी तरे एक दी निक्की जही हरी परी शाहे ठा कुज मर्दावियां अते जनानियां सवारियां बस दी उडीक का रहें सान। गर्मी दिश्कैत कर दी उसनों सनाई दे रहे सी। कच्ची ते उखड़ी पुखड़ी सड़क ते जोर लौन नाल परफैसर नू पसीनना आ गया सी। इस थां तो फ्रलांको दी बिथ तक पक्की सड़क टलवान सी। ते परफैसर ने पैडल ते पैर मारने बंद कर दिते स साइकल रेड़े पैग्या सी। अचानक दो कु तेज पैर मारके उसने साइकल दी चालनों होर तिखी कर देता। सार रोक के खड़ी हवा भी मानोशूख के बगन लगी। अचे उसनों बच्पनीच पड़ी अंग्रेजी दी कब्ता साइकल ते पहाडी उत्तों थले उत्तर दे आदा चेता कराया। उसनों चेता आया कि उस कब्ता दे अंत्वीच लिख्या सी। के जेडा मेहनत करके ते जोर लाके पहाडी दी चोटी ते पॉंच जन्दा है उस अपने जीवन दी चोटी ते ना पहुंच सक्या हुए ते जे पहुंच गया हुए तक जीवन दी चोटी ते विशैद उस दी उडीक लेई कोई खंब ही ना आये होन। ओ उत्राई नू मानो सर करदा पद्री तर्थते उत्राया सी। अते हुण आम जही चाल नाल फाटकां दे विचो रेलवे दी लाइन नू पार कर रहा सी। उसनू उस कविता दी उस तुक दी सचाईदा एहसास हो रहा सी के हर पहाडी दा पामेव किड़ी उची होवे अंत ज जरूर हुनता है। रेलवे दी लाइन पार करके उस फेर पैर मारने शुरू कर देती। जेट दी तुपने कईयां थामा तो सडक दी लुक नू पगला आ दित्ता सी। आते कंडेयां तो ये बदेरे पंगरी होई सी। ए लुक उस दे साइकल दे पहियां नू पकड़ कर र हसी। करक का सांपियां जानतों मगरों बदेरे बाईयां अनवाईयां पहलियां खापकी मिठी उगाड के मनों गेत्रे मीधी उडी कर रहिया सन। जेट दी तुप विच कंडे ते उगियां उच्चियां टालियां दे निकी जही नुकर वाले गोल पते अपनी हर्यावल न बरसाती पाणी नुकडनली बने ऐस वेने सुक्के नाले दे कंडे ते अक दे चाडा दी बहार देखन वाली सी। पांची उड़दे काठी नजरों दे सन। दूर टाली विच लूक के बैठी कुगी अपनी कुगूं-कूं दी मिठी कुरोना पर ये वाज नाल उन्ना दी ह मोंद दी गवाही दे रही सी। अचानक माडी जहीं खड़खड़ दी अवाज परफैसर नू सुनाई दिती। हाली तक बिना एक बस दे उस दे लगों कोई नई सी लंगया। उसने सुते सित अपने पैर तेज मारने शुरू कर दे पर खड़खड करदा साइकल उस दे जवाल चिट्टे हो गए हन पर हाली ओ जवानना कोलों मार नहीं खांदा। पर छेती ही उस दे देल विच चलो जान दियोदा पावदीवर हो गया। ते उसने अपने पैरानू तेज होन तो रोक दिता। पता नहीं किसान नुमा साइकल स्वार नू की पाजड़पई होई सी। ओ लगकर दे गुटकियां वाले खड़खड़ खड़ओं दे साइकल नू तसी जा रहा सी। दो पहियां ते दोड़े जान दे साइकल नू देखके इस काड़ दी एहमियत दा ख्याल उस दे दिमाग विच लिश्क किया। कि में इकको लाइन विच अग्गे पिछे ज ख़वर विचो एक पार्ती लीडर दी तक्रीर दा एक फिक्र जाद आया। कि जित्थे दूज्यां देशां विच स्पूतनिकां, हवाई जहाजां जा कटो कटकारां दा जुग आ गया है। ओथे पार्त हाली मसी साइकल दे युग तक पहुंचिया है। किन्ने फीजदी आदमी हन पार्त दे जिन्ना कोल स्वारी ले साइकल भी हन। उस सोचिया। उसनु ए संख्या नगुनी जही जाकी। उसने फैसला किता पार्त साइकल दे जुग विच नहीं पहुंचिया। एवी साधीक खुश फहमी है कि साइकल गरीबा दी स्वारी है। साइकल कार भी पार्त दी गरीबीदा सूचिक है। उसनु साइकल दे ना ते अपनी गरीबीदा एहसास होया। उसनु परतीत होया कि उस दी तो भी दी तो ती चिट्टी पतलून ते बुश शेट विच्चों उस दी काली ते गलीज गरीबी फुट पही है। ते सारी दुनिया ने आमा मार दे रहन दे सान। आसल विच उसनु बुटे वारी मुडली तन खा ते लेक्चरारी मिली सी। ते टबरदारी उस दी बड़ी सी। दूजे बन्नेओ एक बास सा आरे सी। ते उस दूरों ही हार्न बजाया सी। लाल चीरे वाला साइकल स्वार साड़क तो थल्ले उ अप्तर ना पेंदा। ते होर देखो ए पूतनी उस दे अध चिट्टे सिर विच तूर्दी टोकरी पाके चल्दी बनी सी। पूतनी वचे थे बस नुकिया जड़ी बस आई सी। ते उस दियां अखा आगे कोज चेरलाई हा नेरा तान गई सी। तूर्दी तोंद विचों पिसान साइकल स्वार उसनु सड़कते चड़दा दिसया। एक तीनी दा बुथ उसनु सड़दे कटे विच तुर्दा दिस रहा सी। उस दी पिट परफेसर सहबाल सी। अते उँ उस पास से जारी सी जिस पास से दो में साइकल स्वार। अंदाज्ये तो परफेसर ने जा का सी ते उस दी स्वेरे ही शेव कीती तिक्खी ठोटी तों पसीनना वग तुर्या सी सज्जे हाथ नाल रुमाल कड के उस अपना मूँ पूंजिया अते रुमाल जे बिच पाके हैंडल फेर दोहाँ हाथ नाल संभाल लेया हुन उस दा साइकल उस तीमी दे बराबर पहुंच रहा सी तीमी दे कन खड़े हो गय सन ते साइकल दे बराबर पहुंच रहा उसने किहा बे बीरा साइकल बालेया मैं नू भी नाल ले चलो परफेसर ने मुड़के एक नजर परके उस वल देखिया ते फिर मूँ सिद्धा करके साइकल चलाए गया अद फरलांग जाके उस दा साइकल रुख गया जिमें माई दे हथा ने आके उस दियां ब्रेकानू बन दित्ता होई उस साइकल पशा मोड़या ते सोचन लगा के लाल चीरे वाले साइकल स्वार ने उसनों शेहर तक क्यों नचरा लिया जद के शेहर होन मसी मील कु रह गया सी ओ साइकल स्वार उसनों पत्थर देल जा प्या पर चंगा तो ओ आप भी नहीं सी जो एक मोहताज नों मुश्कल विच शड के अगान लंग गया सी उसनों अपने गलती ठीक कर दया खुशी परतीत हो रही सी उसने कोल जाके माई नों पुछिया माई कित्थे जानाई बे बीरा मैं जानाई सहेडे सहेडा कित्थे है बाग्गा आले दे गैल तिन को परफेसर ने समझया सी माई ने उसदे शहर जाना है जो मसी मील कू सी पर बाग्गा वाला तो तो नो मील सी माई बहत ही बुड़ी सी सुक्की होई पुगडी उसनों दिस्दा भी चंगी तरा नहीं सी पैर उसदे नंगे सन पता नहीं ओ पुबल वार्गी तू उड़ मिचकी में खड़ी सी काली गंदी सुथननों सौकू रंग बरंगियां टाकियां लखियां होई सान ओहो जेहां ही कुड़ता सी जिसदा रंग नहीं प्रशाणियां जा सकता सी मेल ने उसदा रंग मार ही शड़्यां होया सी सिर्थे बटेरियां दे जाल वर्गी तंदो तांद चुन्नी सी जिसनों चुन्नी कहना चुन्नी शावदी हतक सी गंदा पसीना देख के परफेसर दा मन मिचक गया ते उस अपणियां नजरां उस दी सोटी ते केंद्रत कर लेगा थल्लेओं पाटी होई ते बाहर नू खिलरियां होई यां फांका वाली तूत दी टाणी सी यही मैं ते शेर जाना है मसी एक मील आय थो पौना कुको परफेसर ने किहा इस बेर एम में पर ही आस नाल कि ओ अपए ही ना कर देगी पर होया उस दे एन उल्ट उस तरले पर ही वाज विच किहा हाड़े हाड़े बीर ओथो तिकनी ले चाल परफेसर नू सपदे मूव इच कोड केरली वाली अखोत याद आई उस के हाड माई बैजा पिछे कित्थे बैठा किमें बैठा मैंनू चुक के चड़ालै नाले एलै मेरा थेला गंदे थेले विचिक गंदा पाटा होया डबीदार खेस सी परफेसर ने दंदानिक चीची बाटके उसनू दूर रखन दी नियतों साइकल दी बत्ती दी हुक नालम को अंदा जयतन किता पर मडगाड तो एक पासे उलर गया सो उसनू वो हैंडल नाल ही लटकोना पया इक बाटा सहारा दे के मान नो अख्खा मीट के उसने उसनू पिछे कैरियर ते बठा लिया ओ बच्चे दे पार जिनी हॉली सी परफेसर ने हाथ नू लगगे माई दे बदभू पर एपसीने दी हुन कोई परवाना किती क्योंके उसना त्यान हुन होर खेला वर लग गया से साइकल नो थोड़ा जा रेडे पाके अग्ये दी पैर कड के काठी ते बैट के ओ उसनू चलोन लगा उसने चाठी पता कर लिया के उस माई दा कोई संग साक नहीं से ओ जेट दी संगरांद नो तुरके तेरा, चोदा, पंद्रा मील थे गुर्दवरे आई से पेंड विचे एक चुगी तो स्वाय उसना कुछ भी नहीं से जे आंड गवांड आपपे ही उसनू कुछ खान दे देन ता ओ लेलन दी पर वो आप किसे दे करों कुछ मंगर नहीं से जान दी पर आमें उसनू दिहाडी दंग पुखी ही क्योना रहना पड़े किसे तरह परफैसर दे देल विचे जान देया वी कि ओ उस दे ले किसे तरह भी लाबदाइक नहीं होवेगी ये शुब पावना उठी कि उसनू अपने कार ही ले जावे पर ये शुब इच्छा उसने बड़े टबर दी आर्थिक मंधाली दशकार होके रहके उसनू परतीत होया कि ओ वेवास सी उसने दिल विच फेर एक निकी जही निकी करन दी छवरी ओ उसनू बसते बठा देवे पर अंग्रेजी दा महीना अखीरले हाफते विच परवेश कर जुका सी उसनू पता सी के उसनी जेव विच कुल ती नवे पैसे हन ते ए पैसे ता मसी उसनू उसनी मंजन दे अद विच वी नहीं अपड़ा सकन ले पर चलो अद तक ही सही इस दा कूज पारते हलका होवेगा परफेसर ने सोचिया मैं कै दिवागा के ओ अग्वों देन टले तुरे ते मूर्खता नाल पैरना साड़े पर अचानक उसने सामने नन्ने दनेश दा चेरा आनक लोता जेड़ा दिन चाड़ गया ही रस रस दी रटल गा दिन दा सी ते रस भी कोई सो गात है सुक्की होई रोटी तिनन नमे पैसे दी ते तिनन नमे पैसे भी कोई अपने बच्चे ते उस दी खुशी लई ना खर्च सके ते उसनों सारा दिन रोंदार्द रखे ओ फिर सोचन लगा, ते ए बुड़े जिनना दा कोई नहीं, इनना दा की बने, इनना दी पालना कौन करे, जे कोई भी ना करे ता ही मंगतियां या फोजा मीच पारती होन के ना, मैं कुछ पैसे लोका कोलों मंग के, ते कुछ अपने कोलों पाके, इस माईनों बागा वाले द दिट ले दिया, चाठी यो होर तरा सोचन लग दिया, पैसे मंगांगा ता लोकी की कैन गे, परफैसर अठा अन्या दे पैसे भी अपने कोलों नहीं खर्च सकदा, ते मेरियां सलाम्मा में तो खुस जाने गिया, उस दे विचारा ने होर पास्ता परताया, हच्छा, मैं आ अपने बड़े पेदा एहसास होया, जिसनू ओ कदे किसे समने नई सी मनदा, नाले उस रोटी भी हाली खाने सी, थकावट नालों स्चूर हो जाना सी, ते उस कोलों पड़ा ओनले पढ लिख नई सी होना, जमात वीच गपा मारंदी उस दी आदत नई सी, अके पैसे लेके तसली नाल ना पड़ाना ओ पाप समझदा सी, उसनू जे बिचले पैसे नाल बुटी दी सहता करन दा, फिर उलेल उख्या, पर चाटी उसनू चेता आया, कि उसने तो भी दित्तु आई भी देनी है, ते तो भी एकद्दा तगाद्दा भी कर गया सी, शेहर दा मोड आ गया परफैसर ने ओख्या होके, खड़े साइकलतों अग्यों दी अपनी लत कड़ी, ते उत्तर के माई नू उतारया, उस दा गंदा थैला ला के उसनू फडाया, कमेटी दी चौकी दा बावू, किरना परी नजरनाल परफैसर नू देख रहा सी, के बागावाले दी बस मोड त आन खलोती, बस चली गे, पर परफैसर ने की ते मजबूरी वचकार चूटे लेंदा रहा, अते आखर मजबूरी देहत्तों हार खा बेटा, उस का अरजान ली जद साइकल मोड या, ता लाल चीरे तिसदारन कपड़ें वाला साइकल स्वार शेरों मोड या आ रहा सी, छेती ई आगे हैं, मेरा कामवी छेती ई मुक गया, चल बैठ, मैं ते बागगावाले तीक जाना, तेनू दो पैर का सहेडे ही छटां, बीर ओ दुज्जा भी रहतों तक लेयाया, जीनदा रहना, छेती ई आगे, परफैसर ने अपने साइकल दा स्टेंड लाके, माई न पठाया, ते उस दा थेला, उस दे साइकल दे हैंडल नाल लमका देता, लाल चीरे वाले ने परफैसर वाल एहो जै तकनी नाल तक्या, जिने उसनों कुछ उप्रा समझदा सी, ओ अपना ही निकल आया होगे, परो कुछ मुहों नाम बोल्या, अखा ही अखा नाल, उसने पर परफैसर ने उहों परतीत कीता, जिमें अपने काटे नों पूरा कर लिया होगे, एसी बच्चो कहानी साँच, जी दे विच्च सी देख्या के एक परफैसर है, ओ भी आर्थिक मंद हाली दा शिकार है, ते ओ भी मतलब के साइकल ते ही जान दा है कॉलेज अपने, जड़ा क के उसे शेहर तुम लगपा गतिन मील दूर सी का, के उदे कुल कार भी नहीं है, एस सारा को जो सोच दा होया जा रहे है, ता ओ रस्ते दे विच्चो बुड़ी आर्थ दी जड़ी गरिबिया ओ दखाई गई है, क्यों भी किन्नी आर्थिक मंद हाली दा शिकार है, के तेरा चोड़ा, पंद्रा मील चाल लके हो गुर्दवारी हो आ पर फेर भी की है, एक को अदर स्वय मान ए, क्यों किसे तो मंग के नहीं खान दी, अपना मतलव जिद्दा दा उन्हों मिल दा, तो जिद्दा नहीं खान दी है, ते उस तो बाल जदों उन्हों मतलव के साइकल ते कि ना मैं पैदली चली जा मागी पर नहीं क्योंकि उदे चलन दी मजबूरी हुंदिया क्यों चालनी सकती तो चैंदी है कि बीरा उत्य तक कि मैंनो शेयर तक ही लह चाना के थोड़ी जी ता मेरा रास्ता है जड़ा ओ कट्टे जाओगा तस एन्नी कम जोर सी हो के बैठ भी न मानों होत रहा हुंदा उन्हों चाके साइकल ते बठाओगा ते रास्ते जान्दे जान्दे देखो दे अंदर किन्नी हम धर्दी जाग दिया उस औरत दे प्रती क्योंदी मदद करना चाहूंदा के मैं बस दा क्राया देके नूं उत्थे तक पॉंच दी करना पर ओंभी उन्हें पैसे भी नहीं हिंदे के उत्थों तक दा क्राया उन्हों दे सके ते फेर ओदे मनचेवी होंदा के मैं अपने कारी ले जमाएनू बजुर्ग गोर्त नूं क्योंके उतों पता लगया क्योंके कुछ उपड़ी दे विच रहंदी है इकल्ली रहंदी है कोई भी नह दे मनचेवी ख्याल होंदा के मैं अपने कारी ले जमाएनू पर ओवी क्योंके मजबूर है आर्थिक मद्ध हाली तों क्योंके जड़ी उन्हों तंखार निल दी है कॉलस्तों ओदे नालता होदे करदा गुजारी मसा पूरा हुंदा है ता ओवी नियों जा सकता ता इन्यो पागबनी हो इसी नौजवान जड़ा पहला अग्ले लांग चुक्किया सी होतों त्यों बापस आंदा है ते माई नू पोछ दाया के एन्नी जल दी आगी तो माई दास दिया के ओ वीर सी जड़ा साइकल वाला ओमेनों इत्थो तक लाया आया ता जड़ा ओही प्रोफेसर अमेलमल होतरा पहला चीरे वालेनों सामिल दाया कि वो किन्ना अपनी होमेद वीच जा रहे है हना कि दुझे नू जान देनी पर वो एक दुझे नू जनू अखह यह दे आ तो वो एह लगदा आ कि दुझे नू बहुत चिर्तों जान दे हो जिवें उनना दी कोई प्राणी सांज होगे एह सांज के डि सियोन न दी हम दर्दी दिपावना एह सांज सियोन न दी उचे एसि ग숙ग गाहनि दा सार एस थो बिना कहाणी मुख्रून वीच किन्ने पातर ने परफेसर की कम कर दा सी और बजुर्ग और्त ने केडे पेंड जाना सी लाल चीरे वाले गबु दे पिंड दा नाम दस्सु ए प्रश्ना दे उत्तर बच्चे तुसी कमेंट बॉक्स दे विच लिखने ने क्योंके जो तो आनू पेपर दे विच ने कहाणी दा सारोन है ते किक नमबर दे प्रशन ने जड़े ओ आने में उमीद है बच्चियो तो आनू कहाणी है जड़ी च तो आनू चंगी लगी होएगी इसनू बातो बाद लाइक ते शियर करना चैनल नू सब्सक्राइब करना बेल आइकोन दूआना ता जो तो आनू आनू आन वालियां वीडियोस दी नोटिफिकेशन मिल सके ता अनुवाद प्यारे बच्चियो